मजबूर के मजबूर के साथ में खड़ाएजे देखें आपने बहुत इंतजार किया और इंतजार खतम हो गया हमारी नेता हमारे प्रत्यासी भाई राहुल जी के लिए जो संगार्स और आपको प्यार पाने के लिए गाओं बाओं दोर नहीं है मानि प्रेंका गांदी जी आपके बीच में आ गई है और अब हम बहुत बादा नहीं बना चाहते है मानि आप प्रेंका गांदी जी का स्वागत करेंगे हमारे सभी में आए पंचायता धैच और इसकायर कम के सायों हो जाग भाई रागवेन सिंग सलेंत्यागी जी अनुएज जी प्रदेव जी भाई दलबादु सिंग जी कहने तो तुम्हें हमारे जिले के सपा के उपाद्याच भाई राजेन पुसाद यादो जी बे पूरे मेहने से काम कर रहे हैं अब मैं निवदल करूँगा आधनी प्रयंका गांधी जी से कि वे आवे हैं और आप सबको संबोधित करें अपने परिवार के बीच में आई हैं परिवार के बात करेंगे आपके साथ जुड़ेंगे मानी प्रयंका गांधी बहनों और भाईयों बहुत समय से इंतिजार कर रहे हैं न थक गए अब भाशन सुनने का दिल है कि नहीं है है क्या सुना हूँ नमस्कार बैठ जाओ अराम से बैठ जाओ शांती से बैठो बोलो तो सबसे पहले तो मंच पर आसीन सभी नेता गण सभी पारिकरता गण सभी कॉंग्रेस के मेरे साथियों को इस सभा में बहुत-बहुत स्वागत उनका और आपका भी बहुत स्वागत आप काफी समय से मेरा इंतजार कर रहे हैं इसके लिए मैं माफी चाहती हूँ रास्ते में बहुत लोग रोकते हैं क्योंकि मिलना चाहते हैं बात करना चाहते हैं तो हर जगे रुकना पड़ता है इसलिए देर हो जाती है तो देखिए चुनाओ के संदर्ड में मैं आपसे बाते करने आई हूँ अब यहां आपकी सांसद मेरी माता जी है 20 सालों से आपकी सांसद रही है यहां पे तवाम ऐसे बड़े-बड़े विकास के कारियों उन्होंने कराए उनके कारिकाल में और इंद्रा जी के इंद्रा कनायल विदारी जी के समय के बाग बनी तो यह सारी जो जितनी भी विकास के कारियों है सारे यहां उनके कारिकाल में हुए तो आपने जो यहां से एक राजनीती शुरू की और जो यहां की राजनीतिक परंपरा यहां की राजनीतिक सभ्यता रही उसी ने एक तरे से देश को राजनीती के दिशा दिखाए आप जानते होंगे कि 103 सार पहले यहाँ बड़ा अंदोलन हुआ था अजादी से पहले और उस अंदोलन में यहाँ के किसान अंग्रेजी सामराजी के खिलाफ खड़े हो गए तो जब उस अंदोलन की चर्चा इलाबाद पहुँची जहां मेरा परिवार रहता था तब जवाला नहरू जी यहाँ आए और वो आप ही की पुकार थी उन्होंने जाना कि यहाँ के गरीब किसान अंग्रेजी सामराजी के खिलाफ खड़े हो गए कि अपनी आजादी के लिए अंदोलन कर रहे है तब ही वो यहाँ आए तो मेरे कहने का मतलब यह है कि 103 साल पहले भी यहाँ की जनता बहुत जागरुक थी एक राज़नीतिक चेतना थी उनमें कि गरीब किसान थे इतना बड़ा सामराज्य था इतनी शक्ती थी उस सामराज्य में फिर भी यहाँ के खिसान खड़े हो गए और उन्होंने अपनी आजादी की लड़ाई लड़ी तो यहाँ से एक राज़नीतिक परंपरा शुरू हुई आजादी हुई मेरी दादी जी इंद्रा जी आपकी सांसत बनी तो वो प्रधान मंत्री थी उस समय तो जब प्रधान मंत्री थी और आपकी सांसत थी तो ऐसा भी हुआ कि आपको उनकी एक नीती पसंद नहीं आई आपको लगा कि यह नीती नुकसान दायक है आपने चुनाव हरा दिया इंद्रा जी जैसी महान हस्ती को आपने चुनाव हराया क्योंकि आपने कहा कि यह जो इनकी नीती है यह हमारे लिए नुकसान दायक है हमें पसंद नहीं है तो इंद्रा जी ने आत्मचिंतन किया यह सोचा कि अगर राइबरेली की जनता मुझे नकार रही है तो मेरे से कुछ गल्ती हो गई होगी आत्मचिंतन किया उसके बाद गल्ती दुरुस्त की और फिर आपके सामने आई फिर आपने उनको जिदाया तो यह आपकी जो परंपरा रही है बहुत मजबूत लोकतांतरिक परंपरा कि जनता की आवाज हमेशा यहां से उठी है अगर कोई लोक प्रियनेता भी रहा इंद्रा जी की तरह जिनसे आपका एक खास रिष्टा था प्रेम का रिष्टा था लेकिन उनको आपको उनकी कोई बात सही नहीं लगी तो आपने उनको भी हराकर उनको भी सिखाया कि लोक तंतर में एक जनता सर्वोपरी होती है और जनता का जो ख्याल होता है जनता का विवेक होता है वो सर्वोपरी होता है यह सीखा उनोंने तो इस तरह से जो यहां पे राज़ितिक परंपरा स्थापित हुई चाहे वो प्रधान मंत्री हो, कोई भी हो, यहां आकर आपके सेवक बनके आते थे, श्रद्धा से आते थे और आपकी सेवा करते थे वही परंपरा उस समय अमेटी राइबरेली एक शेत्रु होता था वही परंपरा हाओं में चले जाते थे और कहते थे कि हमारा विजली का खंबा लगा दिया है तार क्यों नहीं खीचा सरक की मरंमत करा दो भीया नहीं तो वोट नहीं देंगे हर्सते थे काम भी करा देते थे नराज नहीं होते थे कि जन्ता ने टोक दिया कुछ कह दिया किसी ने यहीं यहां की राजनीतिक सभ्यता बनी तो चाहे बड़े से बड़े नेता थे वो यहां आपके बीच आते थे गाउं गाउं जाते थे आपकी समस्याओं को सुनते थे समझते थे और विकास का काम कराते थे और जो सरकारे आई वो आपके लिए थी अब आज देश में क्या परंपरा है हाँ घटिया परंपरा है कैसी बताओ माईक है दूसरा दो इसमें बोलो सब सुनेंगे सबसे पहले मोधी ने गलती किया खा गये चिनी पी गये तेल अब देखो मोधी की अत्याचा सबसे पहला का अब मोधी दूसरा काम है कि जूतों की माला पहनाना चाहिए इतना निकम्मे काम किया घटिया काम किया तो देखिए देखिए आज जो राजनीती देश में हावी है जिनके बड़े-बड़े नुन्नेता मोदी जी की तरह आपके सामने आते हैं और जो जैसे जिनके यहां के जो हमारे प्रत्याशी है जो आपसे यह मांग कर रहे हैं कि आप उनको सांसत बनाए उनकी एक एकदम अलग विचारधारा है और अलग राजनीतिक सभ्यता है आज के प्रधान मंत्री बैच जो अब मैं लंबा बोलूँगी कान पक जाएंगे सुनते सुनते देश के प्रधान मंत्री जो है उनकी क्या राजनीतिक सभ्यता है मैं बताओ कहा दिखते हैं आपको टीवी पर दिखते हैं टीवी पर देखा है बड़े बड़े मंचों पर दिखते हैं ऐसे छोटे मंच पर आएंगे कभी नहीं आएंगे आपके बीच आएंगे नहीं आएंगे बड़े बड़े मंचों पर दिखते हैं बड़े-बड़े महलो बड़े-बड़े इवेंटों में दिखते है साफ सुत्रे लगते हमसे हमेशा देखा है सफेद कुर्ता होता एकदम क्या कोई और रंका लेकिन होता साफ सुत्रा है उस पे एक दाग देखा है कभी धूल का नहीं होता माते पे एक शिकर नहीं है इतना चमकते हैं मैंने कि हमें भी पता करना चाहिए कि क्या लगाते हैं चहरे पे चमकने के लिए वो कभी गरीगों के बीच नहीं दिखते सांसद है वारा नसी के एक बार किसी गाउ के अंदर किसी के घर में नहीं गये है एक बार किसी किसान से नहीं पूछा है कि तुम्हारे हाल-चाल क्या है कैसे जी रहे हो कमाई हो रही है कि नहीं हो रही है एक बार नहीं पूछा है एक बार नहीं पूछा और उनके एक सलाकारने भी मुझे लगता है उनको कुछ नहीं बता है क्योंकि आज जो इस देश की जनता देख रही है जो उसकी सच्चाई है वो मोदी जी के किसी भी भाशन में प्रकट नहीं हो रही है पाथ चीजें खरीदने जाती हो कितनी खरीद के लाती हो घर पाथ चीजें मन में रखती हो तो दो लाती हो तीन चीजें छोड़ देती हो सच बात है कि नहीं सोचती हो कि चलो बाद में ले लेंगे इतनी जरूरी नहीं है अभी नहीं लेंगे है कि नहीं मेंगाई की इतनी मार है डाल मेंगी है, सबजी मेंगी है, फल मेंगा है आटा मेंगा है, चीनी मेंगी है सब कुछ महंगा है ये मोदी जी की सरकार की देन है ये महंगाई आज नौजवान आप इसको शिक्षित करते हो देखिए वो जमाना चले गया है कि बच्चे को बच्ची को भी सब को सबसे पहले जितना भी गरीब परिवार हो कितने भी दूर दराज इलाके के गाओं में कितना भी गरीब परिवार हो मजदूर बाप होगा लेकिन वो मजदूर महनत करेगा खून पसीना भाएगा अपने बच्चे को पढ़ाएगा ये सच है की नहीं है सच है सचा है तो आप अपने बच्चों को मेहनत से पढ़ाते हैं अगर परिशा कर ली पास भी हो गया अगर परिशा कर ली पास भी हो गया परिशी निकल गई सूचे जिन दिल सारे बच्चे यूपी में कितने नौजवान हैं जो तीन चार बज़े गाओं में सुबह उठकर वर्जिस करते हैं दौड लगाते हैं किसलिए सेना में भर्ती होने के लिए क्योंकि वो सोचते हैं कि हम सेना में भर्ती होंगे हमारा जीवन सुरक्षित होगा माबाप का देखबाल होगा और फिर ये भी भावना होती है कि देश के लिए हम कुछ करेंगे देश की रक्षा करेंगे उसको क्या मिलता है मोदी जी की सरकार से उसको अगनीवीर मिलता है आपको पेपर लिक मिलता है उसको अगनीवीर मिलता है मोदी जी की सरकार कहती है हम नई स्कीम लाएं आपके लिए चार साल के लिए भरती हो जाओ पांच में साल वापिस आ जाओ फिर से नौकरी ढूंडो और तुम शहीद हो गए इस देश की रक्षा करते करते तो शहीद का दर्जा भी लोग बेरोजगार हैं इस देश में शिक्षित नौजवान हैं क्योंकि आप सबने महनत करके शिक्षित किया है लेकिन बेरोजगार हैं बीएस्सी पास हैं बीटेक पास हैं आगे अंधेरा दिख रहा है भविश्य में कुछ नहीं दिख रहा है आज देश में पैतिस सालों में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी आज है ये है मोदी जी का राज मोदी जी का तौफा आपके लिए किसान खेती से कमा नहीं पा रहा है उपर से टैक्स दे रहा है हर समान के लिए जी एस्टी लग रही है खेतों में नुकसान होता है भुक्तान नहीं मिलता कर्ज लेता है कर्ज उठाता है अपने बच्चे को शिक्षित करने के लिए बेटी की शादी होती है कर नहीं पाता बिगाइल कर्ज उठाए क्या मिलता है उसको मोधी जी कर्ज माफ करते है बड़े बड़े खरब पतियों के 16 लाग करोड माफ करते है देश के किसान का एक रुप्या माफ नहीं करते ये हलात है देश के आज ये सच्चाई है देश की आप टीवी चलाएंगे क्या दिखेगा वावा सुनेरे सपने आप टीवी चलाएंगे आपको ये बताया जाएगा कि 70 सालों में जो कॉंग्रेस पार्टी में नहीं किया नहीं किया उद्धास सालों में मोधी जी ने कर डाला है आपको बतायेंगे कि देश इतना विक्सित हो गया है इतनी खुशाली है कि पूछे मत लोग खुश हैं किसान खुश है उसको जंधन योजना मिल रही है महिलाएं खुश है उनको पांच किलो राशन मिल रहा है ये ही सब बाते सुनने को मिलेंगी और देखने क्यों मिलेंगी सही है लेकिन सचाई क्या है सचाई ये है कि पांच किलो राशन में आपका पेट नहीं भर रहा है सचाई ये है कि किसी नौजवान को बोलो कि पांच किलो राशन तहीं तुम बताओ पांच किलो राशन दूंगी या रोजगार दूंगी कौन सा चुनोगे कौन सा चुनोगे क्यों क्योंकि रोजगार से तुम्हारा भविष्य बनेगा रोजगार से तुम्हें आत्म सम्मान मिलेगा रोजगार से तुम कमा पाओगे अपने परिवार के लिए पाँच किलो राशन जैसे ही खतम होगा, फिर से कतार में खड़ी हो जाओ, फिर से निर्भर हो जाओ सरकार पे चिपते हैं कि नहीं, हाँ देखिया है, अस रही हो, लेकिन वो कानोन तो कॉंग्रेस पार्टी लाई थी, वो भोजन का अधिकार का कानून था, उसके तहट कोई बहुता है थी खतिस गड़ में कॉंग्रेस की सरकार थी, 35 किलो राशन दे रहे थे, हम पांच किलो नहीं, 35 किलो दे रहे थे, मोदी जी की ये भाजप्पा की सरकार फिर से गए, अधिकार ये अधिकार है, लेकिन भाई राशन के साथ साथ कोई और नीती भी तो बनाओ, रोजगार दिर्वाओ, खेती, किसानी इसमें इतनी मेहनत हो रही है, वहाँ से कमाई के साधन दो, मजदूरों के लिए कुछ नीती बनाओ, मिडल क्लास के लिए नीती बनाओ, आप हर स्थर पे देखें, तो इनकी ऐसी नीतिया हैं, कि गरीब मिडल क्लास की कमर तोड़ी जाए, और बड़े बड़े खरबपती जो हैं, वो भी सारे नहीं, कुछ गिने चुने खरबपती, बड़े बड़े हाईवेज के ठेके दे दिये, देश का कोईला दे दिया, सारे ख़दान इनके हैं, तो देश की सारी संपत्ति इनको दे दी, और देश के किसान और खरीब के लिए कुछ नहीं, ये तो सही बात नहीं, अब आरा पशु खेट चरते हैं रात को, क्या करते हो रात को, अब यही आवारा पशु की समच्या खत्तितगर में थी, हमारी सरकार में क्या किया? जर्चेट सेवा समूज अंती हैं, जर्चेट से जो दूद मिलता, उस प्राविया, महिलाओं को रोजगार मिले तो गोबर खरीदने की बात जब जनता ने सुनी तो नों ने सुचा फिर हमारा क्या नुकसान है हम रखे ही लेते एक दो जानवर उससे हमारी आमदनी बन जाए तो यह समस्या हल हो गई अब आप कितने सालों से जुद रहें राटिनों साल तो हो गएं मेरे देखे देखें ना दस साल हो गए जब से मोदी जी योगी जी आए तब से आवारा पशु भी आ गए आपकी समस्या तो बढ़ती चली गई है ना समस्या तो बढ़ी समस्या है खेती से रोजगार भी नहीं बन जाए बढ़ी समस्या है और इन समस्याओं का हल करना सरकार का करतव यह होता है राजस्तान में हमारी सरकार थी हम एक स्कीम लाएं जिससे 25 लाग का स्वास्त भीमा आपको मिल रहा था मतलब 25 लाग रुपए में जितनी भी स्वास सुविधाएं थी वो मुफ्त थी अगर आपको एक बड़ा उप्रेशन करना पड़ता था या कैंसर का इलाज करना था तो 25 लाग तक आपको एक पैसा नहीं देना पड़ता था सरकार भर रही थी एक कॉंग्रेस ने नीती बनाई राजस्तान में अब भाजपा की सरकार आई है उस 25 लाग को कम करके 5 लाग कर दिया तो हम जो नीतिया बनाते हैं आपके लिए बनाते हैं यही हमारी सब्यता हमारी परंपरा रही है अगर हमारी केंदर में सरकार आएगी तो हम कुछ गैरेंटी लाएं हैं गैरंटी क्या है वही नीतिया है जो हम कह रहे हैं कि गैरंटी के तौर पर हम इनको पूरा करके आपको देंगे सबसे पहली यह है कि जो सनातक पास बच्चे हैं उनके लिए एक लाक रुपए सालाना की पहली जो नौकरी है वो सरकार देगे आप नौजवानों के लिए पांच हजार क्रोर रुपए का फंड मिलेगा आपको ताकि ये फंड आपको नहीं मिलेगा मतलब एक फंड बनेगा जिसमें से अगर आप कोई छोटा कारोबार शुरू करना चाहते हैं उसके लिए आप थोड़े पैसे चाहते हैं तो उस फंड से आपको पैसे दिये जाएंगे पेपर लीक के खिलाफ सक्त सक्त कानून बनेगा ताकि पेपर लीक होगा तो सक्त कारवाई होगी ताकि आपके भविश्य मजबूत बन पाएं खेती किसानी के सारे सामानों पे जी एस्टी आज लगी हुई है जिसके वज़े से सारे सामान महंगे हैं वो जी एस्टी वो टैक्स हटाई जाएगी खेती के सामानों पे वो टैक्स जी एस्टी नहीं लगेगी सामान सस्ते हो जाएंगे आज आपको उपज का दाम नहीं मिलता हमने कानूँ हमने तैय किया है कि हम कानून बनाएंगे कि आपको सही दाम मिलना चाहिए उपज के लिए जो न्यूंतम समर्थन मूलिय है को कानूनी तोर पर आपको मिलना चाहिए आप कर्ज लेते हैं आपका कर्ज माफ नहीं होता हम कर्ज माफी के लिए एक स्थाई आयोग बनाएंगे जहां आप जा सकते हैं अपने कर्ज को माफ करा सकते हैं उसके लिए आपको सुविधा मिलेगी आज जब खेतों में नुकसान होता है तो भुक्तान नहीं मिलता और मिलता भी है तो थोड़ा-थोड़ा मिलता है समय पे नहीं मिलता तो हम एक कानून बनाएंगे जिसके जरीये आपका जब नुकसान होगा खेतों का एक महीने में आपका पूरा भुकतान होगा बहने आपको मालुम है कि जहां करनाट का तेलंगाना में हमाई सरकार है वहाँ जो गरीब परिवार है उसमें जो सबसे बड़ी महिला है उसके खाते में 2,000 रुपे हर महीने डाले जा रहे हैं हम चाहते हैं कि देश भर में जितने गरीब परिवार हैं उनमें सबसे बड़ी जो महिला है उसके खाते में 8500 रुपए हर महीने मतलब कुल मिलाकर साल आना एक लाक रुपए सरकार डालेगी इससे आपको सुविधा होगी ये जो महंगाई का बोच है ना जो आप उठा रहे हो इससे राहत मिलेगी आशा बहुएं आंगनवाडी की बहने और बिड़े मील की जो बहने हैं उनके लिए हमने कहा है कि हम जो केंद्र से राशी भेजते हैं उसका दुगना भेजेंगे ताकि आपके मांदे बढ़ जाएंगे सरकारी नौक्रियों में 50 प्रतिशत की भागीदारी आपकी होगी मतलब कि जो पहले के आरक्षन है OBC, SC जितने भी आरक्षन है वो रहेंगे लेकिन उन में OBC महिलाओं को, SC महिलाओं को उन आरक्षन के तहर आधे सरकारी नौक्रियां महिलाओं को मिलेंगे ये हमने तै किया है आज श्रमिक का शोशन होता है हम तै कर रहे हैं कि जहां भी आप मजदूरी करें पूरे देश भर में न्यूंतम मजदूरी 400 रुपे की होगी और हम शहरी मनरेगा लाएंगे जिस तरह से गाओं में आपको मनरेगा से 100 दिन की मजदूरी मिलती है उस तरह से शहरों में भी हम लाएंगे तो ये सब चीज़े हैं जो हम आपके लिए करना चाहते हैं और मैं एक और बात समझाना चाहती हूँ कि जो नेता आपके सामने आकर अपने काम के बल पर वोट नहीं मांगता लेकिन धर्म के नाम पर या जाती के नाम पर आपसे वोट मांगता है उससे साफधान रहो आज देश के प्रधान मंत्री इतने बड़े पदपर आसीन है लेकिन अपने काम नहीं गिनाते आपको आपको ये नहीं कहते हैं कि दस सालों के राज में उन्होंने आपके लिए क्या किया कॉंग्रेस से साफधान रहो आपको मालूम है उन्होंने कहा एक भाशन में कि कॉंग्रेस से साफधान रहो अगर आपके पास दो भैस हैं तो कॉंग्रेस एक भैस चुरा लेगी तो बोलो 55 साल से कॉंग्रेस का राज था कभी आपकी भैस चुराई ये जो भाशप्पा के प्रत्याशी हैं यहां के वो आपकी जमीन जरूर चुराते हैं लेकिन कॉंग्रेस ने आपका कुछ नहीं चुराया कॉंग्रेस ने हमेशा आपको मजबूत करने का काम किया पंचायती राज राए प्रधानों को मजबूत करने के लिए ये आपके प्रत्याशी भाजपा वाले क्या करते हैं आपकी जमीने चीनते हैं प्रधानों को प्रताडित करते हैं कोटेदारों को प्रताडित करते हैं प्रधानों को एक स्वतंत्र निर्णे नहीं लेने देते हैं सिर्फ आतंग फैलाते हैं पूरे क्षेत्र में तो चाहे मोदी जी हों चाहे उनके प्रत्याशी हो यहांके उनकी राजनीतिक सभ्यता यह नहीं है कि आपके प्रती कोई जवाब दे ही होनी चाहिए कि आपके सेवक है विधायकों को घूस दे के सौ सौ करोड की सरकार गिरा देते हैं और इस बात को छुपाते भी नहीं है इस बात को खुले आल कहते है और इस देश की मीडिया इस देश के टीवी के चैनल कहते है मोदी जी तो मुम्किन है आपने सरकार लोक्तांत्रिक तरीकों से चुणी और सरकार खड़ी की और मोदी जी ने पैसे खिला कर घूस दे के उसको बदल दिया ये सचाई है आज तो आप इन चीजों को समझे अपने जीवन में जो दिख रहा है उसके आधार पर अपना वोट दीजिए आपने देखा है यहां का विकास हुआ है आपने देखा है कि आपके सांसद आपके लिए निष्टा से काम करते हैं अब उनके बेटे आपके लिए आए हैं प्रत्याशी बनकर राहुल जी ने खूब लंबी आत्रा की पैदल कन्या कुमारी से कश्मीर चले चार हजार किलो मीटर चले सिर्फ आपकी बात सुनने के लिए सिर्फ क्योंकि उनके दिल में आपके लिए श्रद्धा है आप उनको विजई बनाएंगे कॉंग्रेस के प्रत्याशी बनाएंगे परपड की राजनीटी आपके प्रतीश रद्धा दिखाने वाली राजनीटी जिसकी नीटियां आपकी भलाई के लिए होंगी तो आपने बड़ी ध्यान से मेरी बाते सुनी ये देखो ये बड़े समय से बिजारी खड़ी है ये देखो तीसरे बटन पे आपको दबाना है ये पंजे के सामने है इसमें आवाज आएगी एक जब आप बटन दबाओगे आवाज की सुनो पूरी तरे से उसके बाद एक पर्चा निकलेगा पर्चे पे भी पंजा होना चाहिए अगर आपने पंजा दबाया और पर्चे पे कुछ और है तो आप कांग्रिस के कारिकरताओं को जरूर बताओ बूत के बाहर खड़े रहते हैं और बताओ कि हमने तो पंजा दबाया है लेकिन वो पर्चा कोई और आया है ठीक है तो भ्यान से आपने बाते सुनी है आपको बहुत बहुत धन्यवाद मेरी बाते याद रखना 20 तारीक को पोलिंग है भारी बहुमाच से जिताना जैन